Hello students, how are you? My name is Dr. Jyoti Singh and today I am going to discuss with you the topic some other members of the solar system. तो हमने इससे पहले के वीडियो में solar system के बारे में पढ़ा कि solar system के सेंटर में सन होता है और उसके अराउंड जो है एट प्लैनेट जो है वो रिवॉल्व करते हैं। और इन एट प्लैनेट्स के अलावा हमारे solar system में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि हमने मून पढ़ा, बहुत सारे प्लैनेट्स के पास अपने मून हैं, जैसे अर्थ के पास एक मून है, बहुत सारे प्लैनेट्स के पास एक, दो, तीन, चार और किसी किसी प्लैनेट्स के पास तो सिक्सटीन मून भी है, ठीक है। तो इसी तरीके से इन प्लैनेट्स और मून के अलावा हमारे solar system में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि प्लैनेट की कैटेगरी में नहीं आती हैं, लेकिन they also revolve around the sun. जिस सन के अराउंड हमारी पृथ्वी रिवॉल्व करती है, उसी सन के अराउंड और भी बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि सूरज का चक्कर लगाती है। तो they are also the members of this solar system. यानी solar system क्या होता है, एक सन जिसके अराउंड जो भी चीज़ें चक्कर लगाती हैं वो एक solar system है। इसी तरह का solar system हमारे यूनिवर्स में ऐसा माना जाता है कि हज़ारों solar system हो सकते हैं। जितने स्टार्स दिखते हैं वो सारे के सारे एक तरीके से सन है, वो हमें छोटे इसलिए दिखाई देते हैं क्योंकि वो बहुत दूर है। तो हो सकता है वो भी किसी solar system का हिस्सा हो, ठीक है, वो भी एक solar system बनाते हैं, उनके पास भी अर्थ हो, है ना, तो ऐसा हो सकता है। तो अब हम अपने solar system के, जो हमारा solar system है जिसमें एट प्लैनेट्स है, उसके उसमें जो है सन और प्लैनेट्स और मून के अलावा और कौन से मेंबर्स हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे, ठीक है। So there are some other bodies which revolve around the sun. They are also members of the solar system. Let us learn about some of them. तो कुछ के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि वो कौन से मेंबर्स हैं, ठीक है। तो, तो इस कैटेगरी में सबसे पहले आता है asteroid, ठीक है। So there is a large gap in between the orbits of Mars and Jupiter, ठीक है। This gap is occupied by a large number of small objects that revolve around the sun. These are called asteroids. Asteroids can only be seen through large telescopes. जैसे आप यहाँ पे फिगर देख सकते हो ना, ये फिगर है तो इसमें यहाँ मिडल में सन है, ठीक है, फिर बाद में मर्क्यूरी है, फिर वीनस है, then अर्थ है थर्ड नंबर पे, then fourth number पे मार्स है एंड फिफ्थ नंबर पे जुपिटर है, ठीक है। तो जुपिटर, ये मार्स है और ये जुपिटर है, ठीक है। इन दोनों के बीच में, ये मार्स यहाँ पे है और ये जुपिटर है, इन दोनों के बीच में ये जो आप ये देख रहे हो ना, ये लाइन, ठीक है, ये, ये लाइन के इस, ये जो आप देख रहे हो, ये सब चीज़ें जो देख रहे हो ना, छोटे छोटे टुकड़े टाइप के हैं, ये, ये मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट के बीच में ये राउंड लगाते हैं और बहुत छोटे छोटे टुकड़े हैं, ठीक है। और इनको मतलब ऐसे डायरेक्टली खुली आंखों से नहीं दिखते हैं ये।
इनको लार्ज मतलब हाई रेजोल्यूशन हाई पावर के जो टेलीस्कोप्स हैं उनकी मदद से ही देखा जा सकता है और ये मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट के बीच में ये पाए जाते हैं और इनको हम कहते हैं asteroid, ठीक है। तो ये भी एक हमारे solar system का हिस्सा है, तो जिसको हम कहते हैं स्टेरॉयड एस्ट्रॉइड्स, तो जिसको हम कहते हैं एस्ट्रॉइड्स, ठीक है। तो ये बॉडीज जो है मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट के बीचों बीच पाई जाती हैं। फाइन। नेक्स्ट हमारा टर्म, नेक्स्ट हमारा टर्म आता है वो है comet, ठीक है। comet क्या होता है? Comets are also members of our solar system. Comets भी हमारे solar system का हिस्सा है, ठीक है। They revolve around the sun in highly elliptical orbits. तो एलिप्टिकल ऑर्बिट क्या होता है? जैसे कि अगर मैं कहूँ कि जैसे ये एक ऑर्बिट हम डिजाइन कर रहे हैं, ठीक है, ये अर्थ है, सपोज ये अर्थ है, तो ये और ये सन है, ठीक है, ये सन है, तो ये ऑर्बिट ऑलमोस्ट जो सन का ऑर्बिट है वो ऑलमोस्ट राउंड है, ऑलमोस्ट स्फेरिकल है, गोल है ना, मतलब चारों तरफ से इसका ये रेडियस जो है ये बराबर है लगभग। लेकिन अर्थ भी पूरे सर्कल स्फेरिकल ऑर्बिट में नहीं घूमती है, कुछ हिस्सा ज़्यादा दूर है, कुछ हिस्सा पास है। लेकिन ये जो कॉमेट्स हैं ये हाईली एलिप्टिकल, ऐसे इनका ऑर्बिट ऐसे होता है, मतलब सन यहाँ पे है तो कई बार ये सन से बहुत दूर होते हैं, कई बार ये सन के बहुत पास होते हैं, ठीक है, हाईली एलिप्टिकल है ये, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि, अ, अ, ये मतलब जो कॉमेट्स होते हैं they move in a highly elliptical orbits, fine. However their period of revolution around the sun is usually very long. तो जैसे अर्थ जो है एक साल लेती है पूरा सूरज का एक चक्कर लगाने में, तो कॉमेट्स की स्पीड उतनी नहीं है, बहुत टाइम लेते हैं ये, अ, सूरज का एक चक्कर लगाने में, ठीक है। हो सकता है दस साल ले लें सूरज का एक चक्कर लगाने में, दस साल ले लें, बीस साल, तीस साल, सौ साल भी होता है किसी किसी comet को सूरज का एक पूरा चक्कर लगाने में। तो इनका जो मोशन है वो बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेबल नहीं है, एक तरीके से कह सकते हैं कि, ठीक है। So a comet, uh, appear generally as a bright head with a long tail. तो comet की पहचान क्या है कि वो जनरली जब देखा गया उसको टेलीस्कोप से तो वो ब्राइट हेड, एकदम जलता हुआ आग का गोला और पीछे उसकी एक पूंछ निकलती हुई सी दिखाई देती है, ठीक है। तो इस तरह से उसका, अ, मतलब विजन इस तरह से वो नजर आता है टेलीस्कोप्स में। So Uh, the length of the tail grows in size as it approaches the sun. The tail of a comet is always directed away from the sun. तो जैसे जैसे वो सूरज के पास आने लगता है, जैसे हमने कहा ना कि comet कैसे हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमता है ऐसे, ठीक है, और ये सन है, तो ये जैसे जैसे सन के पास आएगा इधर, तो इसकी जो पूंछ है वो बढ़ती जाएगी, ठीक है, और वो सन से हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में रहती है। जैसे सन इधर है तो पूंछ इधर होगी, फिर इधर आएगा तो इसकी इधर, फिर इधर आएगा तो इधर, फिर ये इधर आएगा तो इसकी पूंछ इधर, इधर आएगा तो इसकी पूंछ इधर, इस तरीके से ये मूव करता रहता है। और जब सन के पास आता है तो इसकी पूंछ में जो वो आपको जलता हुआ सा उसकी जो लेंथ है, टेल की जो लेंथ है वो और बड़ा सा दिखाई देगा। जैसे कि आप यहाँ पे फिगर में दिया गया है, जैसे आप यहाँ फिगर में देख सकते हैं कि ये एक सन है, ठीक है, ये एक comet का ये आपको अलग से डायग्राम दिया गया है कि ये comet है, ठीक है, और इसकी एक टेल सी ये दिखाई दे रही है, ठीक है, जलती हुई आग का गोला टाइप का तेल है। तो ये एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रहा है। तो देखिए यहाँ पे डिस्टेंस इसका सन से काफ़ी दूर है और यहाँ पे सन के पास में है, ठीक है। तो जैसे जैसे ये और इसकी जो ये टेल है ये सन से दूर दूसरी साइड में है, तो जैसे जैसे ये सन के पास आ रहा है इसकी टेल देखिए बढ़ती जा रही है, ठीक है। फिर जैसे जैसे सूरज से दूर हो रहा है वैसे वैसे इसकी टेल जो है वो छोटी होती जा रही है, ठीक है। तो ये different positions of a comet यहाँ पे आपको शो किया गया है। Fine. So many comets are known to appear periodically. तो बहुत सारे कॉमेट्स जो है वो हमारे solar system में पीरियोडिकली अपीयर होने के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। One such comet is Halley comet which appears nearly after nearly every 76 years. तो अर्थ के पास से अपीयर होने का मतलब अर्थ से दिखाई देने की बात है, ठीक है। तो हेलीज comet जो है हर 76 साल में एक बार अर्थ को दिखाई देता है, अर्थ के ऊपर दिखाई देता है। It was last seen in 1986। 1986 में हेलीज comet जो है वो गुजरा था, ठीक है, उसके बाद से वो नहीं दिखाई दिया है अभी। तो can you tell when Halley's comet will be visible again? तो 76 इयर्स के बाद वो फिर से दिखाई देगा, है ना। तो आप 76 इयर्स का वेट करना पड़ेगा। अभी कितने इयर्स हो गए? अभी आपको 34 इयर्स हो गए हैं और अभी आपको और कुछ साल और ज़्यादा वेट करने पड़ेंगे, ठीक है। 34 टू 40 इयर्स और वेट करने पड़ेंगे कि आपको हेलिस comet दिख जाए, है ना। सो सुपरस्टिशंस अबाउट कॉमेट्स। तो कॉमेट्स के बारे में, क्योंकि जैसे अभी हम science एंड टेक्नोलॉजी को जान पाए हैं कुछ सालों से बहुत अच्छे तरीके से, तो बहुत पहले क्या था, science एंड टेक्नोलॉजी उतनी ज़्यादा पॉपुलर भी नहीं थी और लोग जानते भी नहीं थे। इन्फॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत टाइम लगता था और सही इन्फॉर्मेशन जा पाना बहुत मुश्किल था। तो लोगों ने अपने मन से कुछ ना कुछ धारणाएं बना ली और ख़ासकर जिन चीज़ों के बारे में हम बहुत अच्छे से नहीं जानते हैं उसके बारे में हम बहुत सुपरस्टिशियस हो जाते हैं, बहुत सस्पिशियस हो जाते हैं, उसको शक की नज़र से देखते हैं कि वो जो है ना कुछ नुकसान करने के लिए होगा, क्योंकि हम उसके बारे में नहीं जानते हैं, तो उसको हमेशा पहले हम शक की नज़र से देखते हैं। इस वजह से जो है कॉमेट्स और बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, नेचुरल फिनोमेना है जिसको कि लोग जो है डरते हैं, अंधविश्वास की तरह देखते हैं, ठीक है। तो some people think that comets are messengers of disaster such as wars, epidemics and floods. तो कुछ लोग कहते हैं कि जब भी ये कॉमेट्स दिखाई देते हैं कोई ना कोई डिजास्टर होती है, जैसे कि लड़ाई हो जाती है एपिडेमिक्स फैल जाती हैं, फ्लड्स आ जाती हैं, मतलब they are messengers of, उसको मतलब एक अशुभ संकेत माना गया, ठीक है। But these are all myths and superstitions. Appearance of a comet is a natural phenomena, we have no reasons to be afraid of it. तो ये सब सुपरस्टिशंस है, ये अंधविश्वास है। और ये तो अपीयरेंस ऑफ नेचर, जब आप पढ़ रहे हो solar system है ना, तो आपको पता चल रहा है कि, अ, सन के ग्रेविटी की वजह से सारे प्लैनेट्स उसके अराउंड घूमते हैं, मून जो है अर्थ का चक्कर इस, इसलिए लगाता है, है ना। तो अब अमावस्या की रात को जो है बहुत अशुभ हो गया, ये हो गया, वो हो गया, मतलब इस तरह की बातें करना तो मतलब बिल्कुल ही अजीब बात नहीं होगी ये, क्योंकि अब तो आप पढ़ रहे हो ना कि ये तो सब सेलेस्टिशियल, सेलेस्टिशियल बॉडी है, ये सब, अ, पूरा अंतरिक्ष में ये घूम रही है, इनका इससे क्या लेना देना, इनका इससे कोई लेना देना नहीं है। अब तो आपको समझ में आ गया, तो अब आप तो इन सब चीज़ों को नहीं मानेंगे ना। I hope कि आपको इस पे विश्वास नहीं होगा आपसे, ठीक है। तो अब आप साइंटिफिकली अब सही ढंग से सोचेंगे कि ये तो आसमान में अपना काम कर रहे हैं, अपने रास्ते से जा रहे हैं, इनको तो पता भी नहीं है कि आप इनके बारे में ऐसा सोचते हैं, है ना। तो अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट जो है वो बॉडी, वो है मेटोर्स एंड मेटोराइट्स। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, meteors and meteoroids generally exam में पूछा भी जाता है, ठीक है। ये क्या है और आप सबने इसको देखा ज़रूर होगा, है ना। टूटते तारे को देखा है ना, एक तरीके से उसी को हम मेटोरॉइड्स कहते हैं, ठीक है। मेटोर्स उसी को कहते हैं जो टूटते हुए तारे दिखाई देते हैं। पिक्चरों में आपने देखा होगा कि टूटते हुए तारों को देखो तो विश फुलफिल हो जाती है ना, ऐसा कुछ नहीं होता है, that is also superstition, ठीक है। बट ये है कि that, uh, is, uh, on a positive note, that's why many people follow them still now, ठीक है। So at night when the sky is clear and the moon is not there, you may sometimes see bright strikes of light in the sky, ठीक है। टूटते हुए तारे जैसा आपको स्ट्राइक सा लगेगा, ठीक है। These are commonly known as shooting stars, although they are not stars. उनको कहा जाता है कि टूटते हुए तारे, बट वो तारे तो होते नहीं है, कोई तारा थोड़ी ना टूटता है, है ना। So they are called meteors, तो उनको क्या कहा जाता है, meteors. Fine. A meteor is usually a small object that occasionally enters the earth atmosphere. तो अंतरिक्ष में बहुत सारे छोटे-छोटे टुकड़े जो है वो सन का चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। तो जब पृथ्वी अपने ऑर्बिट से गुजरती है और कोई meteor जो है पृथ्वी के सतह से टकराता है, आता है अंदर, तो पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में जब वो घुसता है तो बहुत तेज़ी से due to gravitational pull of earth वो बहुत तेज़ी से धरती के तरफ बढ़ता है, खिंच जाता है, है ना। तो जब वो तेज़ी से आता है तो उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा होती है कि ड्यू टू फ्रिक्शन उसमें जो है वो उसका टेम्परेचर बहुत हाई हो जाता है एटमॉस्फेयर में एंटर करते ही, ठीक है। तो उस फ्रिक्शन की वजह से उसमें एक तरीके से आग लग जाती है और वो जल उठता है और पृथ्वी के सतह तक आते आते बहुत पहले ही वो एक तरीके से पूरा जल के राख हो जाता है, वो पृथ्वी की सतह तक पहुंच ही नहीं पाता है। A meteor is usually a small object that occasionally enters the earth atmosphere. At that time it has a very high speed. The friction due to the atmosphere heats it up. It glows and evaporates quickly. तो वो ग्लो करता है और हवा में ही इवापोरेट हो जाता है, जल के राख हो जाता है, खाक हो जाता है, ठीक है। That is why the bright strike last for a very short time. तो इसीलिए हमें लगता है कि जैसे तारा टूटा और अचानक से खत्म हो गया, है ना, कहाँ गया नहीं पता चला, धरती पे तो आगे गिरता हुआ नहीं दिखता, आसमान में ही टूट के गिरता हुआ दिखता है, फिर वहीं पे खत्म हो जाता है, क्योंकि जो फ्रिक्शन की हीट होती है उससे वो ख़त्म हो जाता है, जल उठता है एटमॉस्फेयर में एंटर करते ही। तो यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हैं एक meteor का जो है फोटो है कि बाकी सारे स्टार्स जो है ट्विंकल कर रहे हैं, चमक रहे हैं, और यहाँ पे जो है ये एक meteor जो है वो गिरा। तो ये आपको लग रहा है कि जैसे ये तारा जो है टूट के नीचे गिर गया, लेकिन यहाँ तक आते ही आते ही वो गायब हो गया, उसकी लाइट जो है चली गई, क्योंकि वो पूरा पूरी तरीके से वो जल उठा, ठीक है। तो ये स्ट्रीक ऑफ ए meteor है, ठीक है। तो some meteors are large and so they can reach the earth before they evaporate completely. तो ये तो हो गए छोटे मेटोर्स जब टूट के गिरते हैं, लेकिन कुछ मेटोर्स साइज में बड़े होते हैं, ठीक है। साइज में बड़े होते हैं तो अर्थ के एटमॉस्फेयर में आके फिर हीट होते हैं वो, लेकिन वो इतने बड़े होते हैं कि वो धरती तक पहुंच जाते हैं, अर्थ के सरफेस पे गिरते हैं वो, ठीक है, क्योंकि वो बड़े होते हैं, कम्प्लीटली बर्न आउट नहीं हो पाते हैं साइज में बड़े होने की वजह से। तो उनको क्या कहा जाता है, ठीक है। So the body that reaches the earth is called meteoroid. तो वो बॉडी, मेटोर्स की वो बॉडी जो कि अर्थ के सरफेस पे गिरती है उसको हम कहते हैं मेटोरॉइड। तो this is very important definition, meteors and meteoroids and the difference between meteors and meteoroid, ठीक है। Meteoroids help scientists in investigating the nature of the material from which the solar system was formed. तो मेटोरॉइड्स को इकट्ठा करके साइंटिस्ट उसके जो उसके कंपाउंड्स हैं वो किस चीज़ से बना है, तो वो स्पेस की स्टडी जो अंतरिक्ष हमारी यूनिवर्स है, solar system है, उसकी स्टडी में काफ़ी हेल्प करता है। उनको पता लगता है कि बाहर जो सोलर अर्थ के बाहर जो प्लैनेट्स हैं और बाकी चीज़ें वो किस तरह के मटेरियल से बनी है, क्या उनका नेचर है, ठीक है, वो किस तरह के फंक्शन में काम आ सकते हैं। तो ये सारे रिसर्च जो है साइंटिस्ट करते हैं इन मेटेरॉइड्स के ऊपर, ठीक है। सो, अब हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, वो है मेटोर शावर। मेटोर शावर क्या होता है? शावर मतलब तो जम, समझ रहे हैं मतलब बारिश होना। तो कुछ जगह ऐसी हैं अर्थ पे जहाँ मेटोर शावर दिखता है, मतलब बहुत ज़्यादा वहाँ पे तारे टूटने वाले जो इंसिडेंट्स हैं वो वहाँ से बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, ठीक है। So when the earth crosses the tail of a comet, तो जो comet है अगर वो अर्थ के आसपास से गुजरता है, अर्थ की ऑर्बिट घूम रही है तो comet भी कभी ना कभी गुजरेगा। तो जब अर्थ जो है किसी comet के बगल से गुजरती है तो वहाँ पे क्या है, जब comet की जो पूंछ होती है उससे बहुत सारे जो है आग के गोले जैसे निकलते हैं ना, बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स निकलते हैं। तो वो जब अर्थ में आते हैं तो एक साथ जो है बहुत सारे मेटोर्स जो है वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसते हैं और लगता है कि जैसे बारिश हो रही है, तो उसको हम कहते हैं मेटोर शावर, ठीक है। So when the earth crosses the tail of a comet, swarms of meteors are seen, ठीक है। These are known as meteor showers, ठीक है। Some meteor showers occur at regular intervals each year. हर साल ही आ, कुछ टाइम पे meteor शावर, कोई ना कोई comet गुजरता ही है, बहुत सारे कॉमेट्स हैं हमारे यूनिवर्स में, ठीक है। You can find the time of appearance from the scientific magazine और फ्रॉम ए इंटरनेट। तो आप ये काम करिए, ठीक है, कि आप पता करिए कि कॉमेट्स जो है कैसे meteor शावर होता है। तो आप फिगर में भी देख सकते हैं, meteor शावर की एक फिगर लगाई है मैंने कि meteor शावर कैसे हो रहा है, है ना। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है देखने में, लेकिन ये कभी होता है जब कोई comet जो है अर्थ के बगल से गुजरता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे, वो है artificial satellite. सैटेलाइट क्या होती है? जैसे कि मून है, ठीक है, मून भी अर्थ की सैटेलाइट है, बट वो नेचुरल सैटेलाइट है, मतलब हमने नहीं बनाई है उसको, वो गॉड मेड है या पहले से नेचर में ही एग्जिस्ट करता है, है ना। जुपिटर है, उसके 16 सैटेलाइट्स, उसके 16 मून है, ठीक है, बड़े छोटे सब मिला के 16 मून्स है। तो जो artificial satellite है वो क्या है? artificial satellite वो है जब हम कोई चीज़ बनाएं और उसको ऐसा डिज़ाइन करें कि वो अर्थ का चक्कर लगाए, या किसी और जो प्लानट है उसके लिए हम कुछ इस तरह का चीज़ बना दें जो जाके दूसरे प्लानट का चक्कर लगाने लगे, है ना, तो उसको हम कहते हैं artificial satellite. तो हमने इंडियंस ने और बहुत सारे विदेश में नासा ने, बहुत सारे लोगों ने जो है बहुत सारे सैटेलाइट्स बना के अर्थ के चारों तरफ वो चक्कर लगा रही हैं, तो उन्हीं सैटेलाइट्स को हम कहते हैं artificial satellites. Fine. So you must have heard that there are a number of artificial satellites which are orbiting the earth. आपने सुना होगा, हमेशा न्यूज़ में आता है ना, जो इसरो ने बहुत सारी सैटेलाइट्स जो है लॉन्च की, जो है पी एस एल वी पे की, ठीक है। तो इस तरह की सैटेलाइट्स होती हैं, G L, G S L V होती है, पी एस एल वी होती है, दो तरह की सैटेलाइट्स होती हैं। तो जो एक ऑर्बिट पे चक्कर लगाती है और एक जो है पूरे अर्थ के अक्रॉस चक्कर लगाती है, ठीक है। You find wonder, you might wonder how artificial satellites are different from natural satellites. तो नेचुरल सैटेलाइट्स और आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स में कुछ डिफरेंस होता है, जैसे कि artificial satellites are man made, artificial satellites man made होती है। और ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में भी आ सकता है कि राइट टू और four differences between artificial satellite and natural satellite, ठीक है। तो artificial satellites are man made, they are launched from the earth.
उनको अर्थ से लॉन्च किया जाता है स्पेस में। Fine, they revolve around the earth much closer than the earth's natural satellite the moon. तो मून तो अर्थ से कुछ दूरी पे है ना, काफ़ी दूर है मून, लेकिन ये जो artificial satellite है ये अर्थ के बहुत पास में ही रह के अर्थ का चक्कर लगाती है, मून जितनी दूरी पे नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से ये एक जो है ये मेन मेन डिफरेंसेस हैं। जैसे कि India has built and launch several artificial satellites. India ने भी बहुत सारी आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स बनाई हैं, उनको लॉन्च की है और वो सक्सेसफुली अर्थ का चक्कर लगा रही हैं, ठीक है। जैसे कि Aryabhata was the first Indian satellite. जो फर्स्ट इंडियन सैटेलाइट थी उसका नाम था आर्यभट्ट, क्योंकि आर्यभट्ट ने हमारे एंशिएंट एस्ट्रोनॉमी में बहुत बेहतर काम किया, तो उन्हीं के नाम पे हमारी इंडिया की फर्स्ट सैटेलाइट जो है artificial satellite, उसका नाम आर्यभट्टा है, ठीक है। Some other Indian satellites are INSAT है, I R S है, कल्पना वन है, एडुसेट है, और बहुत सारी इंडिया ने बहुत सारी आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो है वो लॉन्च कर रखी है, जो कि अर्थ का सक्सेसफुली चक्कर लगाती हैं, ठीक है। So artificial satellites have many practical application. तो ये artificial satellite करती क्या है, हम क्यों उनको लॉन्च करते हैं, इतना पैसा लगाते हैं, इतनी टेक्नोलॉजी लगाते हैं, इतना दिमाग लगाते हैं, क्यों लॉन्च करते हैं? क्योंकि जैसे हम अभी मोबाइल फ़ोन बहुत ईजिली यूज़ कर रहे हैं ना, मोबाइल फ़ोन से कहीं भी किसी को फ़ोन लगा दो तो इसके सिग्नल्स कहाँ से आते हैं? इसके सिग्नल्स हमारे सैटेलाइट से ही आते हैं। हाँ, टीवी आप बिना, पहले तो टीवी के लिए केबल वाले से कनेक्शन लेना पड़ता था ना, तभी टीवी आता था। अब तो टीवी टाटा स्काई लगा लो, टीवी आ गया। कैसे? क्योंकि इसके लिए भी हमने स्पेस में सैटेलाइट छोड़ रखी है, है ना। तो बहुत सारी वेदर रिपोर्ट्स आपको फटाफट मिल जाती है, अब बारिश होने वाली है, अब सूखा पड़ने वाला है ना, एवरीथिंग। तो ये सारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो है वो हमेशा अंतरिक्ष से जो है वो फोटोग्राफ्स और टेम्परेचर और बाकी वेदर कंडीशंस के जो है वो डेटा कंटिन्यूस अर्थ के स्टेशंस पे भेजती रहती हैं, जिससे कि हम दूर से बैठे-बैठे ही हर जगह की जानकारी ले लेते हैं, है ना। So they are used for forecasting weather, weather forecasting के लिए यूज़ होता है। Transmitting television and radio signals, radio और टेलीविज़न के सिग्नल्स जो हम देखते हैं घर बैठे, वो इन्हीं सैटेलाइट से जो सिग्नल्स ट्रांसमिट होते हैं। They are also use for telecommunication and remote sensing. तो टेलीफोन जो हम यूज़ करते हैं और रिमोट सेंसिंग, रिमोट सेंसिंग का मतलब होता है कि रिमोट मतलब दूर, रिमोट आप लगाते हो ना टीवी का रिमोट, सेंसिंग मतलब सेंस करना, पता करना, मतलब दूर बैठे ही हमको पता करना कि वहाँ सैटेलाइट अर्थ से काफ़ी दूर है, लेकिन वहाँ दूर रहते हुए भी वो अर्थ के हर हिस्से का टेम्परेचर और विंड कंडीशंस और जो रेनफॉल की कंडीशंस, ये सारा कुछ सेंस करके डेटा जो है अर्थ के स्टेशन में भेज देती है, ताकि लोगों को पता चल जाए कि अब तूफान आने वाला है, कि सुनामी आने वाली, इस तरीके की चीज़ें जो है वो पहले से ही सेंस कर लेते हैं सैटेलाइट्स और उसका रिपोर्ट और कितने प्रति घंटे की स्पीड से हवा चलेगी, everything they calculate and send the data on the earth so that we can predict the things better. Okay, तो this is the importance of remote sensing. Fine. So अब पहेली क्या कहती है, I want to tell you that by remote sensing we mean collecting information from a distance, and this term is very important, remote sensing. You must learn the definition as well as the meaning of remote sensing. And remote sensing actually means कि collecting information from a distance. एक दूरी पे हैं हम, लेकिन फिर भी we can sense and we can process all the information from a distance. तो these are some of the pictures of the artificial Indian satellites. Okay, these are some of the pictures. They revolve around the orbit of earth. Okay, और अर्थ का ये पूरा जो है चक्कर लगाती हैं और हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन ये देती रहती हैं। फाइन, सो आई होप, uh, कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। And still if you have any doubts then you can write in the comment section, I will surely reply. Thank you.